नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के बारे में, विशेष रूप से वैकेंसी के बारे में। दोस्तों, आज समाचार पत्रों में बहुत वैकेंसी सुर्खियों में छाई हुई हैं। दोस्तों, जब से सेवा चयन आयोग के चेयरमैन या अन्य चेयरमैन की मुख्यमंत्री के आवास में मीटिंग हुई है, जब से डेली वैकेंसी डेली वैकेंसी छाई हुई है। दोस्तों, जब तक आधिकारिक बयान नहीं आता है तब तक उस वैकेंसी का विश्वास करना ना के बराबर है। दोस्तों, आज हम वैकेंसी के बारे में बात करते हैं, कौन सी वैकेंसी सुर्खियों में छाई है और कब तक आने की जानकारी है, उसके बारे में ऑफिशियल अपडेट नहीं आता है तब तक विश्वास करना ना के बराबर है। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आज देख रहे हैं जेई के 1904 खाली पदों को जल्द भरने की तैयारी हो रही है। देखिए, जैसे मैं एक बार बताना चाहता हूं, जो कि समाचार पत्रों में कई वैकेंसी आ रही हैं, इसका क्या रीज़न हो सकता है। वैकेंसी आ रही हैं, कभी दस हज़ार, कभी पंद्रह हज़ार, कभी एक हज़ार, कभी दो हज़ार। इसका रीज़न कोविड हो सकता है या सरकार के पास बजट ना हो, इसका रीज़न हो सकता है। लेकिन दोस्तों, यह हंड्रेड परसेंट है कि वैकेंसी आएंगी। दोस्तों, बहुत बढ़िया मौका है। दोस्तों, बहुत वैकेंसी आएंगी, चुनाव से पहले बहुत बढ़िया मौका है और पढ़ाई पर फोकस करेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपका और आपके परिवार का सपना साकार होगा। किसी भी अन्य भ्रम से भ्रम में ना आए कि वैकेंसी नहीं आएंगी। वैकेंसी चुनाव से पहले आएंगी और अपनी पढ़ाई में ज़्यादा से ज़्यादा तैयारी करें और अपने परिवार का और अपना सपना को साकार करें।